हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे जो medicine पर Red line लाल पट्टी क्यों होती है, R X N R X S R X symbol के बारे में, medicine पे वो क्यों रहते हैं। दोस्तों, आप मेडिकल स्टोर से medicine लेते हो, पर आप लोगों ने देखा होगा कि मेडिस-, medicine पर Red line लाल पट्टी होती है, किसी पर RX लिखा होता है, किसी पर NRX लिखा होता है और किसी पर XRX लिखा होता है। आपने सोचा होगा कि उसका मतलब क्या होता है। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा उसका मतलब क्या होता है। दोस्तों, आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, उस बेल आइकॉन पर क्लिक करें, मेरे नई वीडियोस की जानकारी आपको मिल जाएंगी। चलो शुरू करते हैं। जब आप कोई medicine परचेस करते हो उस पर Red line लाल पट्टी होती है, उसका मतलब ऐसा होता है, होता है कि आप ये medicine डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही ले सकते हो, यूज कर सकते हो। जिस पर लाल पट्टी Red line होती है, ये medicine शेड्यूल एच, एच में आती है, जो डॉक्टर के लिखे हुए प्रिस्क्रिप्शन से ही मिलती है। मेडिकल शॉप वाले इसे बिना प्रिस्क्रिप्शन के बेच नहीं सकते। यह है जेलुसिल, इस पे Red line नहीं होती है, इस, इसमें डार्क पिंक लाइन रहती है। ये कंपनी की पैकिंग में ही आती है, ये आपको विदाउट बिना प्रिस्क्रिप्शन की मिल जाती है। चलो बात करते हैं RX सिंबल के बारे में। कुछ medicine पर RX लिखा रहता है, उसका मीनिंग ऐसा होता है कि ये डॉक्टर के, अ, medicine डॉक्टर के सलाह के सलाह लेकर ही यूज करते हैं। ये medicine डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन में लिखी जाती है पेशेंट को, वही पेशेंट यूज करता है जिसके प्रिस्क्रिप्शन पे, आ, लिखी जाती है, जो डॉक्टर ने लिखी होती है। चलो बात करते हैं NRX के बारे में। कुछ medicine पर NRX लिखा रहता है, इसका मतलब होता है कि ये medicine, medicine नशीली रहती है, जो जिस पे NRX लिखा रहता है। और ये medicine नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस एक्ट में आती है। ये medicine वही बेच सकता है जिसके पास उसका लाइसेंस हो। Example like, uh, morphine, alprazolam, sedative, hypnotic drug, phenobarbital, benzodiazepine drug, जो NRX कैटेगरी में आते हैं। बात करते हैं XRX के बारे में। कुछ medicine पे XRX लिखा रहता है, ये medicine डॉक्टर खुद ही दे सकते हैं। ये medicine साइकोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं और ये medicine लॉक में बंद करके रखते हैं, जिसके पास इसका लाइसेंस ही होता है वही उसको बेच सकता है। इसका medicine, आ, इसका, इस medicine का रिकॉर्ड रखना पड़ता है फार्मासिस्ट को 2 साल तक, किस पेशेंट को दिया था और किस कंडीशन पे दिया था। इसमें एग्जाम्पल के लिए एंटीसाइकोटिक ड्रग आते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इंफॉर्मेशन शेयर करें। Thank you.